हेलो नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो आज हम देखने वाले हैं बिहार आईटीआई में एडमिशन 2023 में अगर आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए जो है एंट्रेंस एग्जाम का जो है सारा चीज़ जो है जारी कर दिया गया। आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, रजिस्ट्रेशन डेट क्या होने वाला है और जो है आपको फ़ी कितना लगने वाला है और जो है आईटीआई में फ़ी कितना लगता है ये भी मैं लास्ट में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए सभी जानकारी देखिए इस वीडियो में और आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना समय व्यर्थ किए हुए और आप सभी देखिए फटाफट। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं बीसीसी का ऑफिशियल वेबसाइट आप यहाँ पर आ जाना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, इसमें जो है फर्स्ट नंबर पे देख सकते हैं online application portal ITI CAT, इस पर जो है क्लिक कर देना है आपको। और क्लिक करने के बाद जो है आपको इस तरह से जो है ओपन होगा। ओपन होने के बाद जो है आप देख सकते हैं इसमें जो है इम्पोर्टेंट डेट दिया गया है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्टिंग डेट जो है पंद्रह चार दो हज़ार तेईस रखा गया और जो है क्लोजिंग डेट तेरह पाँच दो हज़ार तेईस रखा गया और जो है पेमेंट ऑनलाइन मोड कर सकते हैं। और देखिए डिटेल में इस वीडियो को, और ये देख सकते हैं जो है पीडीएफ ओपन होकर के आ चुका है। और इसमें जो है आपको फ़ी कितना लगता है टोटल आईटीआई करने में जो है आपको एक हज़ार अस्सी रुपया मात्र लगता है। यानी कि अगर एडमिशन लेते हैं तो आपको सिर्फ एक हज़ार अस्सी रुपया में आप पास आउट करते हैं। और इसमें जो है तीन हज़ार रुपया जो है आपका स्कॉलरशिप भी जो है दे दिया जाता है। तो ये जो है बहुत ही कम दामों में आपका जो है डिग्री मिल जाता है और जो है गवर्नमेंट से डिग्री मिलना बहुत ही मुश्किल होता है। और कम खर्च में आप प्राइवेट में जाएंगे तो चालीस हज़ार रुपया के आसपास खर्च आता है, लेकिन इससे अगर आप आईटीआई करते हैं तो बहुत ही कम खर्च में जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा आईटीआई का कोर्स। यानी कि समझिए तो जीरो रुपया पे आपका जो है आईटीआई कंप्लीट हो जाएगा। तो इस एंट्रेंस फॉर्म को जो है ज़रूर फिलअप कर दीजिएगा और फिलअप करने के बाद जो है आपका एग्ज़ाम होगा और उसके बाद जो है काउंसलिंग होगा। काउंसलिंग होने के बाद जो है आपका एडमिशन हो जाएगा और एडमिशन होने के बाद जो है आप क्लास रेगुलर करके जो है अपना नॉलेज बढ़ा सकते हैं, जो भी ट्रेड में आपका एडमिशन होगा, ठीक है। तो देख लीजिए सबसे पहले इम्पोर्टेंट डेट क्या रहने वाला है। तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्टिंग डेट जो है पंद्रह चार रखा गया, उसके बाद जो है क्लोजिंग डेट रखा गया है तेरह पाँच दो हज़ार तेईस, यानी कि एक महीने का टाइम आपको जो है दिया गया है अप्लाई करने के लिए। और यहाँ पर देख सकते हैं online debit card net banking से जो है पेमेंट कर सकते हैं। और जो है एग्ज़ाम इसका डेट रखा गया है ग्यारह छः दो हज़ार तेईस, तो इसमें जो है संशोधन भी होगा, हो सकता है हो जाए, ठीक है। तो अभी जो है अभी फॉर्म का डेट ही निकला है, हो सकता है बढ़ा भी दिया जाता है, लेकिन आप सभी बढ़ाने का इंतज़ार नहीं कीजिएगा। फॉर्म को जो है पहले ही फिलअप कर लीजिएगा, जिससे कि आपको प्रॉब्लम नहीं हो आगे चल करके। और इसमें जो है फ़ी कितना लगने वाला है तो आप देख लीजिए यहाँ पर स्पष्ट रूप से दिया गया है। कैटेगरी के अनुसार जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं सात सौ पचास रुपया लगेगा। आप बीसी कैटेगरी से आते हैं और एस सी एस टी से आते हैं तो आपका जो है चार सौ पचास लगने वाला है और डिसेबिलिटी के साथ आते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही कम खर्च में जो है आपका आईटीआई ये कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो कैटेगरी के अनुसार देख सकते हैं अनुसूचित जनजाति का जो है सौ रुपया लगने वाला है और यहाँ पर देख सकते हैं विकलांग डिसेबिलिटी अभ्यर्थी के लिए जो है सिर्फ चार सौ तीस रुपया लगने वाला है, ठीक है। तो बहुत ही कम आपका जो है फ़ी यहाँ पर लगने वाला है और एडमिशन में भी जो है बहुत कम फ़ी लगता है। तो इस फॉर्म को जो है आप सभी फिलअप ज़रूर कर दीजिएगा और जो है part A part B form जो है आपको फॉर्म फिलअप करने के बाद जो है इसे डाउनलोड करके अपने पास रख लीजिएगा, ठीक है। और इसमें जो फ़ोटो मांगा गया है उस पर जो है आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ होना अनिवार्य है, ठीक है, क्योंकि उससे उससे जो है फ़ोटो पे अंकित रहना बहुत ज़रूरी है और उसके बाद जो है उसको अपलोड कीजिएगा। और जो है गवर्नमेंट आईटीआई में लगभग जो है पच्चीस हज़ार से ऊपर अट्ठाईस हज़ार के आसपास सीट है, ठीक है। सभी कैटेगरी को मिला करके जो है डीके कोटा और ये सभी मिला करके जो है अट्ठाईस हज़ार के आसपास सीट है। तो इस पे जो है आपका काउंसलिंग होगा और एडमिशन होगा और आप अपने डिस्ट्रिक्ट में अगर लेना चाहते हैं जहां से टेंथ पास किए हैं वहां भी आपका जो है एडमिशन हो जाएगा गवर्नमेंट आईटीआई में। और अब देखिए लास्ट में जो है खर्च आपको कितना लगता है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक हज़ार अस्सी रुपया जो है एडमिशन लेने टाइम लगता है और उससे पहले जो है फॉर्म भरते टाइम जो भी आपका लगता है सात सौ पचास रुपया या आपके कैटेगरी के अनुसार डिस्काउंट जो भी मिल जाता है, तो बस इतना ही खर्च है इसमें। और उसके बाद जो इसमें स्कॉलरशिप भी आपको मिल जाता है तीन हज़ार का, तो समझिए कोई भी खर्च नहीं है आईटीआई करने में, ये गवर्नमेंट आईटीआई से अगर आप करते हैं आईटीआई तो। और जो है मैं खुद इस आईटीआई से पास आउट हूँ, तो इसलिए जो है अपना एक्सपीरियंस मैं शेयर आप सभी के साथ किया हूँ। और ये जो है वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, कोई डाउट हो तो हमें ज़रूर कमेंट कीजिएगा और आपको जानकारी प्रोवाइड किया जाएगा सही सही। और जो है कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पे कभी भी नहीं दिया जाता है। तो चलिए वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो thanks for watching this video और अपना ख्याल रखिएगा।